नमस्कार दोस्तों, कुल्लू और मनाली के अंदर स्नोफॉल का सीज़न कुछ ही टाइम बाद स्टार्ट होने वाला है। फेस्टिवल सीज़न के अंदर अगर आप कुल्लू और मनाली घूम करके आना चाहते हैं तो आज ytbharat पर इंडिया की most try and trusted travel company के माध्यम से आपके लिए बेहद सस्ता कुल्लू और मनाली का वॉल्वो बस का पैकेज लेकर के आ गया हूं। दोस्तों, आप लोग का बहुत ज़्यादा सवाल आता है कि ये Travel Company कहीं फ्रॉड तो नहीं रहने वाली है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं, पिछले छः सालों से ytbharat पर इंडिया और इंटरनेशनल के 150 से ज़्यादा डेस्टिनेशन के हम पैकेज लाइव कर चुके हैं। एक हज़ार से ज़्यादा मेरे वीडियोस आप लोग देख चुके हैं जो पिछले छः सालों से हमारी अलग अलग Travel Company के माध्यम से पैकेज लेकर के गए, हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड रहे, क्योंकि ytbharat का दूसरा नाम ट्रस्ट ही है। दोस्तों, अगर आप इन टूर पैकेज को बुक करवाते हैं तो आपको जीएसटी रजिस्टर्ड Travel कंपनीज मिलने वाली हैं जो कई सालों से आपके लिए अलग अलग डेस्टिनेशन के पैकेज लेकर के आती रही हैं और लेकर के आती रहेंगी। इसलिए आप बिना सोचे समझे किसी भी हमारे पैकेज को इन Travel Company के माध्यम से बुक करवा सकते हैं। बिना एक एक रुपए के कमीशन के आप तक पैकेज की जानकारी पहुंचाई जाती है और सबसे अच्छी Travel Company के माध्यम से। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं फाइव नाइट सिक्स डेज का कुल्लू मनाली का पैकेज। मैं अभी दो एडल्ट्स का पैकेज का रेट आपको बताने वाला हूं। दो से ज़्यादा अगर आपके ग्रुप में लोग होंगे तो उतनी ही पैकेज की कॉस्ट लगातार कम आती चली जाएगी। इस पैकेज को बुक करवाने के लिए वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में मैंने Travel Company का नंबर दे दिया है। तुरंत जाइए, कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, सारी जानकारी हासिल करिए और इस पैकेज को बुक करवा लीजिए। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं इस ट्रैवल पैकेज के सारी डिटेल। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, इस टूर पैकेज को हमने डिवाइड कर दिया है अलग अलग कैटेगरीज में। अगर आप स्टैंडर्ड कैटेगरी को सेलेक्ट करते हैं तो आपको hotel Anupam, Kalinga cottage, mid town Hidimba palace या इससे सिमिलर प्रॉपर्टी में रुकने को मिलेगा। कॉस्ट है पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पर पर्सन। फ्रेंड्स, अगर आप सेलेक्ट करते हैं डिलक्स पैकेज तो आपको होटल ड्रीम वीवर या एप्लिन रिट्रीट या विक्रांत इन या रेड एप्पल या फोर सीजन कॉटेज या royal vista, green apple, resort similar इस तरह के होटल्स में रुकने को मिल सकता है। कॉस्ट है बेहद कम, मात्र सात हज़ार पाँच सौ रुपये पर person. If you are selecting premium package तो आपको मिलेगा Vyas Vatika by Breaker Inn, Wonder City, White Hill Resort, Mountain Pearl, Kapoor Resort by DLS, Devlok Resort by DLS या इससे सिमिलर कॉस्ट है मात्र नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पर पर्सन। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे होटल्स के साथ आपके लिए मैं पैकेज लेकर के आ गया हूं। अगर आप हनीमून किट इंक्लूजन लेना चाहते हैं तो आपको candle light dinner, flower bed decoration and cake with kesar बादाम मिल्क विथ फ्रूट राइन आपको मिलने वाला है। कॉस्ट है मात्र हज़ार रुपये हनीमून किट के लिए एक्स्ट्रा रहने वाली है। फ्रेंड्स, आपका जो यहाँ पर पैकेजेस की कॉस्ट है वो इंडिया में सबसे कम हम लोग रख रहे हैं और आपको सुविधाएं दे रहे हैं तमाम। हमारी ट्रैवल कंपनीज मात्र सौ दो सौ रुपये के प्रॉफिट पर आप तक पैकेज लेकर के आती हैं। एक ही हमारा मकसद है, आपको अच्छा एक्सपीरियंस देना इंडिया में कम से कम दामों पर। इसीलिए इसी तरह के अच्छे अच्छे पैकेजेस देखने के लिए ytbharat channel को अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें ताकि इसी तरह से आपके लिए इंटरेस्टिंग जानकारी मैं लेकर के आता रहूं। पैकेज में क्या क्या इंक्लूजन है, pickup and drop from Manali Volvo bus stand, morning tea with healthy and tasty breakfast and dinner, 3 night stay in one amazing room with all amenities, welcome drink on arrival, 10% discount on laundry, 1 half day की लोकल साइट जो मनाली की रहने वाली है, 1 फुल डे की सोलांग वैली की साइट सीइंग, 1 फुल डे की कुल्लू मणिकरण की sightseeing, Delhi Manali Delhi transfer by AC luxury Volvo, all applicable taxes included रहने वाले हैं। तो फ्रेंड, इतने ज़बरदस्त पैकेज को क्यों ना बुक करवा लिया जाए। पैकेज प्राइस में क्या क्या इंक्लूडेड नहीं है, any air fare, train fare, overland journey जो नहीं बताई गई, guide entry, boating, Rohtang pass entry fees, horse riding etcetera जो नहीं बताया गया, कोई भी पर्सन टाइप का खर्चा, bar bill, table bill, camera fees, tipster जो आपको नहीं बताई गई, any medical rescue evacuation mishappening के द्वारा वो इंक्लूड नहीं है, एनी अदर थिंग्स जो आपको नहीं बताई गई इंक्लूड नहीं है, रूम हीटर अगर ज़रूरत है वो आपको एक्स्ट्रा पेमेंट बेसिस पर लेना होगा, और स्नोफॉल के दिनों में यदि four by four chain car की रिक्वायरमेंट पड़ गई तो आप डायरेक्ट पेमेंट बेसिस पर बुक करवा सकते हैं। दोस्तों, हमेशा से हमारी कोशिश होती है मोस्ट ट्रांसपेरेंट आप तक जानकारी लेकर के आना, और ये केवल पॉसिबल है ytbharat के माध्यम से ही। Now friends, come up on the day wise itinerary. Day 1 पर दिल्ली से निकलेंगे मनाली के लिए 580 किलोमीटर की जर्नी लगभग 11 से 12 घंटे का समय लेने वाली है। डे सर्विस में एक दिन वॉल्वो बस रहेगी आपका और ट्रांसफ़र रहेगा आपका सीधे मनाली के लिए। दिल्ली पहुंचिए, पहुंचने के बाद आर के आश्रम मेट्रो स्टेशन या मजनू का टीला अपने आप पहुंचिए। लगभग 6:30 बजे के आसपास आपकी बस दिल्ली से मनाली के लिए प्रस्थान करेगी। रास्ते में जो रूट रहने वाला है, दिल्ली से आप चलेंगे मजनू का टीला से सपोज डेट तो आपका करनाल बाईपास, सोनीपत, पानीपत, अंबाला, कुरुक्षेत्र, चंडीगढ़, मंडी और फिर आप पहुंचेंगे सीधे कुल्लू से होते हुए मनाली की हसीन वादियों में डे 2 पर। फ्रेंड्स, डे 2 पर अब आप मनाली पहुंच चुके हैं। इस दिन डे सर्विस में सबसे पहले आपका पिकअप किया जाएगा मनाली के प्राइवेट वॉल्वो बस स्टैंड से। कार के द्वारा साइट सीइंग होगा, उसके बाद डिनर रहने वाला है। इसके साथ साथ आप होटल के अंदर चेक इन करेंगे। ऑन एट अराइवल मनाली आपको इस टूर का representative driver cum guide receive करेगा, होटल में ड्रॉप करेगा। चेक इन की फॉर्मेलिटीज़ पूरी करिए, फ्रेशन अप हो जाइए, लीजर टाइम को एंजॉय करिए। आफ्टरनून में आप निकलेंगे Hidimba Devi temple, Dugri temple, Shiva temple, Tibetan monastery, Van Vihar, club house, जहां पे आप इंडोर और आउटडोर एक्टिविटी करने वाले हैं, जैसे रैकेट गेम्स, बिलियर्ड, स्केटिंग और बहुत सारे बच्चों के खेलने लायक गेम्स यहां पर मिलने वाले हैं।
इवनिंग फ्री है स्टॉल करने के लिए माल रोड पर। Evening drive back to the hotel आपका अपनी ऑन कॉस्ट पे रहेगा अगर आप माल रोड पर ड्रॉप लेते हैं। अगर आप माल रोड का अवॉइड करके सीधे आप होटल तक आते हैं तो होटल तक ड्रॉप कर दिया जाएगा। डिनर करिए नाइट में और उसके बाद स्टे करिए होटल के अंदर मनाली के लिए। फ्रेंड्स, डे थ्री बहुत थ्रिलिंग रहने वाला है। इस दिन आप जाएंगे मनाली से सोलांग वैली और वापस आएंगे Manali. If you want to add Rohtang pass, Atal tunnel, Khoksar, Sissu, अगर आपको अलाउ करती है गवर्नमेंट यहाँ पर जाने के लिए तो एक्स्ट्रा पेमेंट बेसिस पर डायरेक्टली आप इस टूर के ड्राइवर से इन चीज़ों को ऐड करवा सकते हैं डायरेक्ट पेमेंट बेसिस पर। डे सर्विस में ब्रेकफास्ट रहेगा, डिनर रहेगा, साइट सीइंग के लिए कार रहेगी। सुबह सुबह उठिए, ब्रेकफास्ट करिए, निकल जाइए सीधे मनाली से सोलांग वैली के लिए। थर्टीन किलोमीटर की जर्नी है। यहाँ पर पहुँचने के बाद आपको glaciers, snow capped mountains, high peaks देखने को मिलेगी और साथ में ग्रीनरी भी देखने को मिलेगी। Solang valley has fine ski slopes आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर the mountaineering institute of Manali है install a ski lift for training purposes. यहाँ पर आपको hut guest house mountaineering and LED sports institute देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आप बहुत सारी स्नो एक्टिविटी कर सकते हैं, जॉर्बिंग कर सकते हैं, हॉर्स राइडिंग, मोटर बाइकिंग, इसके साथ साथ टायर राइड कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर एक रोप वे देखने को मिलेगा जहाँ पर आप जा कर के सीधे मनाली के पनोरमिक व्यू को देख सकते हैं। वापस आएंगे लगभग चार बजे निकलेंगे आप सोलांग वैली से और सीधे पाँच साढ़े पाँच के आसपास पहुंचेंगे अपने होटल में, ओवरनाइट स्टे करेंगे डिनर करने के बाद। फ्रेंड्स अब आ चुका है डे फोर। मनाली से फुल डे का ट्रिप होगा। कुल्लू का जो पैंतालीस किलोमीटर है, कसोल मणिकरण आप जाएंगे जो अस्सी किलोमीटर पड़ता है और टोटल आपका हो गया वन सिक्सटी किलोमीटर का अप एंड डाउन। तो ये दिन है जब आपको जल्दी ही सब कुछ अरेंज करना है। सुबह आठ बजे से नौ बजे के बीच में ब्रेकफास्ट करिए, साढ़े नौ बजे के बीच में आप तैयार हो जाइए कुल्लू और मणिकरण घूमने के लिए। रास्ते में कसोल भी पड़ने वाला है। मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करने के बाद पिकअप किया जाएगा। सीधे आप जाएंगे, सीधे डायरेक्टली आप कुल्लू से होते हुए मणिकरण। मणिकरण पहुंचने के बाद यहाँ पे आप बाबा जी के दर्शन करिए। दर्शन करने से पहले आप दुनिया के हॉट सल्फर स्प्रिंग वाटर में जो सबसे हॉटेस्ट है यहाँ पर स्नान कर सकते हैं। सीधे जाइए गुरुद्वारे में दर्शन करिए। भगवान शिव का बहुत ही प्राचीन समय का टेम्पल आपको मिलेगा, यहाँ पर दर्शन करिए। उसके बाद सीधे लंगर प्रसाद खाइए। लंगर प्रसाद खाने के बाद निकल जाइए वापस सीधे बैक टू the Kasol के आउटर से होते हुए आप पहुंचेंगे कुल्लू। यहाँ पे माता वैष्णो देवी टेम्पल के दर्शन कर सकते हैं, जो कुल्लू का वैष्णो देवी टेम्पल है। कुल्लू शॉल फैक्ट्री घूम सकते हैं। कसोल वैली के आप आउटर से निकलेंगे तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ये दिन पूरा एंजॉय करने के बाद वापस लौटेंगे होटल में, डिनर करेंगे, ओवरनाइट स्टे करेंगे। फ्रेंड्स डे फाइव आपका return back to the Delhi की जर्नी होने वाली है। इसकी प्लानिंग अच्छी तरह से करनी चाहिए। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए आठ बजे के आसपास से नौ बजे के बीच में। उसके बाद नौ से ग्यारह बजे के बीच में सामान पैक करके रिसेप्शन पे रखिए और उनको बोल दीजिए कि सामान को जब आप कॉल करें तो मनाली के प्राइवेट वॉल्वो बस स्टैंड पर ड्रॉप कर देंगे।
फ्रेंड्स, सीधे आप यहाँ से निकल जाइए अपनी ऑन कॉस्ट पर, सीधे पहुँचिए मनाली के माल रोड। यहाँ पर आप चाहते हैं तो आप लंच कर सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट हैं, आपको चीप एंड बेस्ट ऑप्शन में आपको यहाँ पर खाने को मिल जाएगा। आप लोकल फूड को भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ के गवर्नमेंट बस स्टैंड के साथ में ही आपको मोमोज़ की शॉप मिल जाएगी जो बहुत फेमस है। छोटे छोटे रसगुल्ले लोकल आपको खाने को मिल जाएंगे, उसको आप इंजॉय कर सकते हैं। फैमिली फ्रेंड्स के लिए ऑर्नामेंट्स लीजिए, शॉपिंग करिए, शॉल लीजिए, कुछ और लीजिए, बच्चों के लिए टॉयज़ लीजिए। इस मार्केट में सब कुछ मिलने वाला है। सब कुछ लेने के बाद लगभग तीन बजे के आसपास निकल जाइए बाय वॉक। सीधे आप मनाली के माल रोड के बस स्टैंड तक आप पहुंच सकते हैं। सीधे प्राइवेट बस स्टैंड पर पहुंचने के बाद आप सीधे कॉल करिए और कॉल करने के बाद सामान मंगवा करके सामान को रखिए बस की डिक्की में और बैठिए आराम से सीट पर और बैक टू द दिल्ली आपका हो जाएगा डे सिक्स पर। यहाँ पर आपको उतार दिया जाएगा लगभग मजनू का टीला के आसपास, लगभग छः से नौ बजे के बीच में। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको बहुत ज़बरदस्त आज का ये वीडियो लगा होगा। मुझसे कोई जानकारी छूट गई हो तो वीडियो पर कमेंट करके पूछ सकते हैं। लेकिन इस Travel Company के माध्यम से पैकेज बुक करवाने के लिए केवल और केवल आपको संपर्क करना होगा वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर जाकर के। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको जानकारी मिल गई है। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। बने रहिए ytbharat पर। धन्यवाद।